नमस्कार। इस वीडियो में हम Electric Field और Electric Potential के बीच रिलेशन ज्ञात करेंगे। विद्युत क्षेत्र और विभव, विद्युत विभव के मध्य क्या संबंध होता है, इसे हम देखेंगे। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, एक रीजन ले लेते हैं, एक क्षेत्र ले लेते हैं, उसके अंदर Electric Field E है। अब उस रीजन के अंदर हम टू एडजेसेंट पॉइंट ले, लेते हैं, दो समीपवर्ती बिंदु, एक के कोऑर्डिनेट्स हैं एक्स वाई जेड और दूसरे के कोऑर्डिनेट है x plus d x, y plus d y, z plus d z. जो एक्स वाई जेड वाला पॉइंट है वहाँ पर Electric Potential V है और जो उसके एडजेसेंट पॉइंट है समीपवर्ती बिंदु, वहाँ Electric Potential V plus d V है। तो इन दोनों बिंदुओं के बीच जो Potential डिफरेंस होगा, जो विभवांतर होगा, यानी इन दोनों के डिफरेंस के बराबर, जो कि dV होगा। अब dV को कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स के रूप में इस प्रकार हम लिख सकते हैं, delta V upon delta x d x plus delta V upon delta y d y plus delta V upon delta z d z. अब डेफिनेशन से, बाई डेफिनेशन परिभाषा से हम Potential डिफरेंस को Electric Field के रूप में इस प्रकार लिख सकते हैं, dV is equal to minus E dot D L. यहाँ E Electric Field है, dl उन दोनों पॉइंट्स के बीच वेक्टर डिस्टेंस है, सदिश दूरी है। तो dl को हम इस प्रकार लिख सकते हैं, I D x plus J D Y plus K D Z. क्योंकि x coordinate लें अपन तो वो डिस्टेंस डी एक्स के रूप में, y coordinate में dy है और z में dz है। अब इक्वेशन वन से हम इस प्रकार लिख सकते हैं, dV is equal to this dot this. अगर हम इन दोनों को वापस डॉट प्रोडक्ट लें तो I dot I zero हो जाएगा, sorry I dot I one हो जाएगा, I dot J zero हो जाएगा और I dot के जीरो हो जाएगा। तो इससे d x into delta V by delta x पहला पद आ जाएगा। इसी तरह जे डॉट आई जीरो हो जाएगा, जे डॉट जे वन होगा, तो d y delta V upon delta y second term आ जाएगी और के डॉट के वन से थर्ड टर्म आ जाएगी। अब अगर इसके अंदर we common ले लें बाहर तो यहाँ बच जाएगा I delta by delta x plus J delta by delta y plus K delta by delta Z. तो ये होगा डेल ऑपरेटर डेल और वी वैसा का वैसा, और इसको हम डी एल लिख देंगे, तो डी वी का मान ये आ गया।
डीवी का मान ये भी है और डीवी का मान ये भी है, तो दोनों इक्वेशन से हम इन दोनों को बराबर कर देंगे। तो दोनों को बराबर कर दिया, इधर डॉट डी एल है, इधर भी डॉट डी एल है, सेम है, तो माइनस ई इक्वल टू हो जाएगा डेल we, minus को इधर ले जाएंगे तो E is equal to minus del V. तो the Electric Field is equal to negative gradient of electric potential. तो ये दोनों के बीच जनरल रिलेशन होता है।